आज हम डिस्कस करेंगे BLIS 103 का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक mode of subject formation और इसमें हम इसके सभी subject formation के बारे में में डिस्कस करेंगे और चुकि लेक्चर बहुत ही थोड़ा बड़ा है तो इसे दो लेक्चर में कबर करेंगे तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते कि mode of formation of subject होता क्या है तो अगर हम बात करें कि हर कुछ सेकेंड बाद हर कुछ मिनट बाद कुछ नए-णए subject form होते हैं और हमारे डीडीसी में जो एक main classes की बात करें तो 10 main classes नहीं पर दिवाइड किया आता है तो एक limited हमारे पास main classes है इसे प्रकार्ट अगर हम बात करें CC में तो 42 main classes हमारे पास दी हुई है तो हम अगर कोई सब्जेक्ट आता है तो उसे हम कैसे एड करेंगे तो विसा निर्माड वीडियो में इन नए subject को हम कैसे बात करें कि बात करें कि बेसिक सब्जेक्ट तो पेसिक में भी इसे दो बागों में डिवाइड कियाता है तो अगर प्राइमरी बेसिक तो जो से की हम कॉमनली हुज करते हैं वेइंजी हुगाई और आपका हिंदी हो गया इंगश होगए तो प्राइमरी सब्जेक्ट हैं और आपको बैदे इंग्लिस बहुत हैं और proph cog बेसिक सब्ज единति होते हैं वह मलत किस निचोड कर निकल कर आता है इसकल सब्जेक्ट को पूछते हैं ङसे रिसन्ष मेट्रोजः हो गया है इस Jersey हो करते हैं कि इसी प्र कार से सब्जेक्ट बैंडल भी है जिसमें की हम लोग रिलीजन और एक सब्जेक्ट बंडल या prepare god कि तरह से यूज करते हैं तो यह हमारे प्रैमरी सब्जेक्ट हैं इसी प्रेकर से नौन ट्राइमरी बैसिक सबजिक्ट होते हैं जिसके केनो के इकल टासे होती हैं तो मैस में भी इसके सब कैडेग्रीस निकेंटरी हो गई कहलाती है ठाल और इसे प्रकार से हमारी अगर बादेश्चंग की ऐलका सिस्टम होते हैं जिसे हमारोग नौन बेसिक अलोपैथी है तो यह हमारे सिस्टम होते हैं जो कि हमारे नॉन प्राइमरी बेसिक सब्जेक्ट कहलाते हैं वो हमारे में क्लासे में होते हैं बट अलग सिस्टम के अंतर गताते हैं इसलिए नॉन प्राइमरी बेसिक सब्जेक्ट कहते हैं ठीक है इसी प्रकार से हम बात करें कि अगर इन्वायमेंट के तो हमारे पास वह और रिखना में हो गया तो इस तरह से अमारी नॉमिक हमारे इन्वायमेंट पर बेस्ट सब्जेट होते हैं तो यह बात कि हमने की बेसिक सब्जेट को कितने भागों में हमने डिवाइड किया है अब हम बात करते कि हमारे जो तो compound subject हैं वो कौन से हैं compound subject आपको यहां पर slide में दिख रहा है इस subjects are compound of a basic class and one or more isolate compound subject comprises a basic subject and facet arranged in some systematic order मतलब अगर हमारे पास main class है तो main class के facet के बीच में जो relation बना के जो हम एक नया subject form करते हैं वो हमारा compound subject कहलाता है जिससे कि आप एक्जामबल्स दिये हुए eye medicine, human disease, eye disease या treatment of eye diseases तो यह आप इसमें देख रहे हैं कि यह जो इसमें main classes सभी की सेम है और जो subject form हो रहा है वो subject उन main classes के facet के बीच में relation बनाने के बाद ही हम उस subject को form कर रहा है जिससे में आई है तो वो एक personality है medicine की, el medicine main class की तो यह हमारे compound subject कहलाते हैं two or more phase two or more main classes होती है और जिनके facet की बीच में relation करते हैं main classes की बीच में relation करके जो नया subject form होता है वो हमारा complex subject के अंतरगात आता है जैसे कि हम बात करें example की तो geopolitics हो गया, astrophysics हो गया, astronomy हो गया तो यह सारे हमारे complex subject क्या है complex subject क्योंकि इसमें आप देख पा रहे होंगे कि आपका जो main class है जियो अलग है और पॉडिक्स अलग है तो यह दो आपकी main subject है इसी प्रकार से astronomy की बात करें तो आपका astro अलग है astronomy अलग है और physics अलग है तो दोनों को मिला के अलग हमने astro physics बनाया तो इसी प्रकार से आपके complex subject की मलब एक उत्पत्ती होती है हम कह सकते हैं यहां पर हमने phase relation के बारे मताया हुआ है कि इसको फेलेशन को भी इसको फेलेशन के टर्म में भी डिफाइन करते हैं कि इंट्रेक्शन सब्सक्राइब करते हैं कि यह जो हम मौड फॉर्मेशन को पढ़ रहते हैं यह जो हम मौड फॉर्मेशन को पढ़ रहते हैं तो वह क्या क्या होते हैं तो यहां पर हम यहां पर हमने फेलेशन को लिया है तो फेलेशन पहले समझ लेते हैं फिर आगे हम लोग मोड फॉर्मेशन को समझते हैं कि मोड फॉर्मेशन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट आपका फेलेशन ही भी है तो हम पहले फेलेशन को अब हम बात करते हैं कि हमारे कितने प्रकार के होते हैं और इसा तो जो एत्ता रगनातन सर जो कि आर बात सब्ब्सांद के वोगो हुए तो उनोंने हमारा जो काई शुप अर तरह को टम दी अ था और इसके बात और उन्हों वह वे बात कि थे फाइफ काइड्स ऑफ रिलेशन इसमें आपके जो फैयरिशन होते हैं तीन टाइप के होते हैं और उन में जो लेवल होते हैं वह के ओड़ प्सक्राइब स्वुपर श्वांच प्रकार की भाती गई है और इसी के बात इडिशन में जो रिलेशन थे इसके उनको 6 टाइप में डिवाइट किया यह जैसे कि अम बात करें हमारे पास फेजिशन तीन टैप की होते हैं इंट्रा सब्चेक्ट इंट्राफेसिट और इंट्रारे और उनके बीच में जो कितने प्रकानों का रिलेशन होता है वो पहले 6 एडिशन में 5 प्रकार का था और 7 गया तो हम आगे इसके बारे में पढ़ते हैं कि यह कौन-कौन से फेज लेशन है यहां पर मैंने बात की है काईट्स ओफ फेज लेशन जिससे कि मैंने आपको बताया था कि हमारे 7 एडिशन में रगनादन सन्ने 6 फिफ्ट तक था यानि कि जन्नल, बायस, कमपैजन, डिफ फ्रेंस, इंफ्लेंस हमारे पास 6 एडिशन में था, 7 टेंशन में टूल को भी एड किया गया था, तो यह काईट्स ओफेज लेशन हैं कि जो किस प्रकार के रिलेशन मतलब होते हैं, हमारे जो फेज लेशन, तीन टाइप्स के होते हैं, उनमें कितने प्रकार के रिलेशन है स्वारा उसके बारे में बताया गया है कि जर्णल होता है जिसमें हम दो में क्लासस को यूज़ करते ही जिसकी कि एजश हैद से हमरा बाइस क कहले तो वह हमारा वाढ़ेस कहलता था जिस Iron Gotta अगर यहां पर बात की जारी यहां पर से लिखा हुए Mathematics for Biologist तो Mathematics Biologist बाइस कर रही है बाइस को तो यहां पर एक पक्ष ले रही है तो इसमें यह फेवर कर रही है तो बाइस इस तरह की अगर प्रॉब्लम साती तो बाइस के अंदर गताती है और अगर मात करें कम्पैरजन की तो कम्पैर्जन में जासे की कमड़ो में डिफ्रेंस की तरह होता है कि डिफ्रेंस नीहीद c जिए निफेरेंस बिजिट्म हिंदी औं एंगलिच तो इसे प्रकाद से Karate ती डिज वम दॉटीं लेस्ट क 상 cig जी पकलतρε Hybrid kinds of relation वो हमारा होता है कि influence यानि कि प्रभावित कर रहा है तो इसमें एक जब हम लोग number मी बनाते हैं तो वो किस तरह से बनाते हैं यह भी एक point वाली बात है जैसे कि यहां पर बात की गए ही physics influence by mathematics यानि कि physics influence हो रही तो physics का number में लोग पहले बनाएंगे और mathematics से influence कर रही है तो mathematics का number हमारा बाद में बनेगा ठीक है और इसी प्रकार हम बात करेंगे last relation की तो हमारा टूल relation जो है कि last है जिसमें बात की इसे philosophy of science तो इसमें क्या होता टूल में यह चीज़े होती है जो चीज़े application होती है वो हमारी मलब या फिर उचको as a tool हम apply करते हैं जैसे यहां पर बात की गई philosophy of science तो हम philosophy को किस तरह से science में apply कर रहे हैं इसी प्रकार से अगर हम बात करने स्टैटिस्टिक for science तो स्टैटिस्टिक को हम किस तरह से science में apply कर रहे है जैसे statistical tools को हम लोग किस तरह से तो इक तरह से application होता है कि हम tools में as a tool किसी subject को use कर रहे हैं तो वो हमारा tool type का relation कहलाता है ठीक है तो यह कितने प्रकार के relation है मैंने इसके बारे में बताया अब हम बताते हैं कि कि कितने phase relation कौन-कौन से phase relation होते हैं हम इसमें mode of formation में इसको discuss करेंगे कि mode of formation जो है वो phase relation का ही पार्ट है और जब हम लोग loose assemblage type 1, loose assemblage type 2 और loose assemblage type 3 पढ़ेंगे तो हम इसके जो phase relation है उसको देख पाएंगे कि loose assemblage type 1 जो दिख रहा है आपको वो हमारा intra subject phase relation कहलाता है जो loose assemblage type 2 जो है वो हमारा intra-facet phase relation कहलाता है और जो loose assemblage type 3 है वो हमारा intra-array relation कहलाता है और मैंने स्टार्टिक में बताया भी था कि जो हमारा phase relation है वो mode of formation of subject का ही पार्ट है तो अब हम mode of formation subject को start करते हैं और इसी में हम phase relation के बारे में आपको one by one बताएंगे जिसे की mode of formation की बात की है तो यह हमने points पहले ही discuss कर लिया था कि mode of formation आपका जो इसके six type में divide किया गया था वो हमारा seventh edition में आया था और five type जो हमारा fifth type में relation को divide किया था वो हमारा six edition में आया था तो वो आगे हमने पहले ही बात कर चुके हैं और mode of formation को रंग नात्रस ने कितने भागों में divide किया गया है इसके बारे में बताया गया है आपका यह total 12 भागों में divide किया गया है लूज असेंबले टाइफ वन टू एंड फ्री एंड लैमिनेशन टाइफ वन टाइफ टू फिजन डिशक्शन डैनुडेशन फिजन डिश्टिलेशन अग्लोमेरेशन सब्जेक्ट बंदल और क्लस्टर तो आज हम केवल पार्ट वन को डिसकस करेंगे यानि कि फेजिशन क की लेशन बड़ी तो सबसे पहले हम डिसकस करते हैं लूज टाइफ बन यहां पर बात की जारें लूज असेंगलेस की सब्सक्राइब और लूज असेंगलेशन डाइफ बात करें यानि तो मेन क्लास अलग-alग होगी और उनकी बीच में बीच वह तो हमारा intra subject relation कहलाएगा जैसे कि अगर हम इसमें हमने इसके बारे में पहले ही बता दिया कि हमारे जो कितने types के relation होते हैं वो six types के होते हैं और वो हम पहले ही discuss कर चुके तो वो discuss नहीं करेंगे में लू जिसमें types 1 होता क्या है वो हम discuss कर रहें कि इसमें दो में क्लास अलग अलग होती है जैसे कि अगर हम बात करें जर्नल की तो यह फिर बायस की बात करें कमपैजन की तो difference between physics and chemistry तो मारी में क्लास अलग है और chemistry की अलग है इसी प्रकार से difference between chemistry and biology तो दोनों में क्लास अलग है और दोनों के बीच में जो होतो है वो हमारा intra subject phase relation कहलाता है ठीक है और इसके आगे examples भी दिये हुए है कि एक जो six relation है six types के relation है उसको कैसे हम लोग identify करते हैं यह देखी examples लिए तो आप इससे समझ सकते हैं इसे relation between history and literature तो इसमें general relation है mathematics for engineering तो यह bias relation है कि mathematics engineers के लिए यूज हो रही है अप्रिकेशन for mathematics techniques in is in literature criticism तो यह तूल का यूज हो रहा है इससे comparison difference है और physics inference by mathematics तो एक्सांपल है loose assemblies के जो अरड़ी हम discuss कर चुके हैं अब बात करते हैं loose assemblies तो इसमें कुछ खास नहीं होता बस यह अंतर होता है कि इसमें जसे कि मैंने बताया था आपको loose assemblies one में आपका दो में अलग अलग होती है और इसमें क्या होता है कि आपका main class 1 होती है और उस में क्लास के facet के पीच में relation होता है किसी भी दो facet के पीच में relation होता है तो वो हमारा intra facet relation कहलाता है intra facet relation कहलाता है और इसे ही हम लोग loose assemblies type 2 कहते हैं और इसमें जैसे कि अगर हम बात कर example की तो जैसे कि अगर यहां पर example दिख रहा होगा रिलेशन बिट्विन हिंदूस्म और बुद्धिस्म तो इसमें जो आपकी क्लास आप देख पा लेंगे तो रिलिज्ञ मेंग्याओ से और उसके क्लास की दो कोडंब्स भीचा का यूज किया गया छोग जो कि बॉल्ट स्रै होते हैं ज़रलिवह ऑ्रीकार करिए रिलिज्ज से प्रकार से बुद्धिस्में एक बसे कि और उन्की बीस में वह हमारा इंट्राफेसिक एक क्लास के दू फेसिक का यूज करके हमारा इंट्राफेसिक रिलेशन को बताया गया है तो इसी प्रकार से एक में में खलास के दो फेशिट के बीच में रीलेशन होता है तो हमारा इंट्रा फेशिट इन्यूवर्स्टी लडिरी एक्षेडमी लडिरी लडिरी तो वह थे पीच में जब रिलेशन होता है तो वह हमारा ग्रूज अस्टाइप 3 होता है और इसे ही इंट्रा एरे रिलेशन कहते हैं इसे कि यहां बात कीए गहीं मेल एंड फिमेल साइकॉलजी कि तो साइकॉलजी के अब का एक human psychology उसके अंदर आप male and female दोनों आ रहा है?' तो यह हमारा एक मेंड़ों में ख्लास है और इस एक है और अब दो आरों के बीच में relation है कि इसी प्रकार से अगर मात करें यहां पर Library Classification & Cataloging तो यहां पर Influence of Library Classification & Cataloging हमारी Library Science is main class है Classification हमारा main है और उसके बीच मेरा Classification & Cataloging उसके arrow है तो यह basically क्या होता है कि एक main class होती है एक उसका facet होता है उनके बीच में वैर्ओं की बात की जाती है तो यह लूज समय टाइप 3 है और जिसे हम लोग इंट्रा एरे रिलेशन भी कहते हैं तो आई होप उसका आपको समझ में आया होगा यह और इन सारी जो हमने बताया आपको फेज रिलेशन द्वारा जो होता है वो कॉंपलेक्स सब्जेट की उत्पत्ती होती है और इसे हमने आज कवर किया और नेक्स लेक्टर में हम इसे कवर करेंगे जो बचे हुए हमारे पास मोड़ ओफॉर्मेशन सब्जेट के टाइप है उसे हम कवर करेंगे तो तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मज करेंग एक्वर्मेशन सब्जेट के लिए एकर दोल्टी के लिएफ।